नमस्कार दोस्तों, आपका ij tech में स्वागत है। क्या आप अपने mobile में developer option enable करना चाहते हैं जिससे अपने mobile में एक्स्ट्रा फीचर ऐड कर सकें? इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने mobile में developer option enable कैसे कर सकते हैं। अगर आपको ज़रूरत नहीं होगा तो आप उस developer option को कैसे डिसेबल कर सकते हैं, इसके बारे में भी बताऊंगा। अगर आप भी अपने mobile में developer option enable करके एक्स्ट्रा फीचर ऐड करना चाहते हैं तो वीडियो क्लास तक जरूर देखिए। साथ साथ अगर आप चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब करना भूलिए, बेल आइकन को ऑल पे जरूर सेलेक्ट करिए जिससे कि हमारे लेटेस्ट अपडेट वीडियो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। अब चलता हूँ वीडियो को स्टार्ट करता हूँ।
<laughs> बहुत अच्छा लगेगा।
सबसे पहले आपको आना होगा सेटिंग पे क्लिक कर लेना होगा। सेटिंग पे क्लिक कर लेने के बाद हर स्मार्टफोन में अबाउट फ़ोन का ऑप्शन होता है, आप देख लीजिएगा, आपको या तो ऊपर मिल जाएगा या सबसे लास्ट में मिल जाएगा। अगर आपको नहीं मिल पाता तो यहाँ से खोज भी सकते हैं। जैसे यहाँ पे अबाउट फ़ोन पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं मेरे में M I U I version दिखाई दे रहा है। अगर आपके में एम आई का फ़ोन नहीं है, मान लीजिए Samsung का है, वीवो का है, तो आपका में देखेंगे तो बिल्ड नंबर दिखाई देगा। तो बिल्ड नंबर पर आपको सात बार क्लिक करना है। जैसे मैं M I U I version पर मैं सात बार क्लिक करता हूँ, वन टू थ्री फोर सात बार जल्दी जल्दी क्लिक कर लीजिए। यार देख सकते हैं developer option enable हो चुका है। अब आपको ये developer option मिलेगा कहाँ? आपको यहाँ से बैक हो जाना है। हर स्मार्टफोन में देखेंगे तो आपको में हो सकता है एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे या फिर किसी किसी के में मोर का ऑप्शन दिखाई देता है, तो आप मोर पे क्लिक कर सकते हैं या फिर एडिशनल settings पे क्लिक कर लीजिए। एडिशनल settings पे क्लिक कर लेने के बाद आपको नीचे चले आना है। यहाँ पे देख सकते हैं डेवलपर ऑप्शंस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। आपका देख सकते हैं developer option enable हो चुका है।
ओह यार।
अगर आप इसे डिसेबल करना चाहते हैं तो आप ध्यान से सुनिए। पहली बात तो इसे आप इस तरीके से ऑफ कर दीजिए, आपका तब पर भी डेवलपर ऑप्शन का यहाँ पे रहेगा ही, ऑफ के रूप में रहेगा। तो आप करिए कि यहाँ से भी बैक हो जाइए, आपको आ जाना ऐप्स में। ऐप्स में आ जाने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पे आ जाना, यहाँ पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक कर लेने के बाद आपको यहाँ पे सर्च कर लेना settings. सेटिंग्स सर्च करेंगे तो आपको यहाँ settings आ जाए, settings पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे क्लियर डेटा पे क्लिक कर दीजिए, क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए, ओके कर दीजिए। आप एक बार अपने फ़ोन को रिबूट कर लीजिए, रिबूट करके ओपन करिए, आप देखेंगे तो developer option पूरी तरीके से गायब भी हो जाएगा। इन्हीं सब तरीकों से आप अपने स्मार्टफोन में developer option को अनेबल भी कर सकते हैं और साथ ही साथ डिसेबल भी कर सकते हैं। Thank you दोस्तों फॉर वॉचिंग my video.